मित्रो बेलकम मैं आप सभी का अपने यूटूब चैनल दिनेस राजवन से पर एक बार फिर स्वागत करता हूँ और आज फिर में लेकर हाजिर हूँ जो डेली प्रेक्टिस सेट चला है मेरे चैनल पर यूपी टेट यूपी टेटी 2019 के लिए मैंने परियावरान अध्यान का स्पेशल प्रेक्टिस सेट प्रारम कर रखा है अपने यूटूब चैनल पर जिसमें मैं डेली देश प्रेशनों का सेट लेकर हाजिर रहता हूँ और जो मेरा भाग नंबर 12 था ये मेरा भाग 13 है दोस्तो भाग नंबर 12 में मैंने प्रेक्टिस कुष्चन पूछा था आप सभी के कमेंट बॉक्स में अंसर लिखना था आप सभी लोगोंने भागीदा नर्बना नदी का उद्गम इस्तल अमर कंटक जगे है जो सत्पुडा परवत की परवत चोटी है दोस्तो समझ गए होंगे याद रहना चाहिए तो दोस्तो कॉपी पेन लेकर के आज फिर तयार हो जाईएगा आपका पार्ट नंबर 13 यूपी टी प्रेक्टिस सेट का पार लोगे रेजल्ट नहीं बताते हैं कमेंट कुश्चंस का अंसर तो दे देते हैं कमेंट करके मित्रो रेजल्ट भी थोड़ा बताया करें तो और अच्छा लगेगा चलिएगा समय नहीं गवाते हैं पहला प्रिसन आ गया है आपके सामने हल कीजिएगा अपने नोटबुक म भोजन, D, सूर का प्रिकास दोस्तो अपना टिक कर लिया होगा अंसर तो मैं बता रहूं इसका सही अंसर है पहले प्रिसन का D option सूर का प्रिकास या सन लाइट जो है सॉलर इनरजी वो एको सिस्टम के लिए प्रात्मक उर्जा या प्रात्मक स्रोत का कारी करती है ओके दोस दूसरा कुश्चन आपके सामने है बिंध्यांचल और सत्पुड़ा परवत के मद कौन सी नदी प्रवाहित होती है ये दोनों परवत हैं बिंध्यांचल और सत्पुड़ा दक्कन के पठार में विस्तृत हैं तो बताने हैं कौन सी नदी प्रवाहित होती है इनके मद से और नर्वदा ये चारों खंबात की खाड़ी में अपना मुहाना बनाती हैं मिन्स पानी डालती हैं और ये दो नदियां जो नर्वदा और तापती ये दोनों नदियां पूरी तरह से पूर्व से पस्चेम दिसा में बहकर खंबात की खाड़ी में पहुंचती है और ये एस्चुरी बनाती है डेल्टा नहीं बनाती है एस्चुरी बनाती है ओके दोस्तों तीसरा प्रिसन आपके सामने आ चुका है धोलागिरी परवचोटी किस देश में इस्ते थे आपको ये चोटियां भी बहुत महत्पूर है या सही अंसर लगा लिया होगा आपने तो मैं भी बता रहा हूँ इसका अंसर सही है तीसरे प्रिसन का A ओप्सन नेपाल देश में इस्ते थे नेपाल में आपकी एवरेश्ट भी है अनपूर्णा भी है और धोलागिरी परवचोटी भी है तो याद हो गया नेपाल में B बंगलादेश C नेपाल D भारत तो अंसर लग गया होगा आपका ब्रह्मपुत नदी नेपाल देश से नहीं पिरवाहित होती है तिबबत से मानसरुबर जील के पास से निकल करके फिर आती अरणाचल प्रदेश आसम तो भारत में आ जाती है फिर जाती है बंगलादेश म किस देश में पाई जाती है आपको बताने हैं चार देश हैं और इसमें से बायो डाइवर्सिटी जेव बिविदिता किस देश में सरवाधिक पाई जाती है A आपसन कनाडा B आपसन चीन C आपसन ब्राजील D आपसन आस्टेलिया चार आपके सामने है ध्यान से देखिएग तो ब्राजील भूमद रेखा परेशते थे और ब्राजील एक ऐसा देश जिसमें दो रेखा हैं मकर रेखा और भूमद रेखा तो किलियर हो गया होगा कनाडा उत्री अमेरिका का देश है जिसकी राज़दानी उटावा चेन को आपको पता ही है एसिया का देश है चेन की बीजिंग, ऑस्टेलिया की राजधानी कैनबरा, तो ऑस्टेलिया महादीप में इस्ते थे, छटमा, कुश्चन छेर, भारत का सुदूर दच्छनतम बिंदू, याद रखियेगा दोस्तों, कुश्चन ध्यान से, भारत का सुदूर सबसे दच्छनतम बिंदू का नाम, A. चे सबसे दूर कहा है, मुख भूमी का नहीं, मुख भूमी का दोस्तों कन्या कुमारी है, ओके दोस्तों, कन्या कुमारी भारत की मुख भूमी का दच्छनतम बिंदू, जबकि सुदूर और सबसे दूर कहें, तो इंदरा पॉइंट, जो अन्नमान निकोवार के दीब समूहों में इस्तेत है, इंद्रा पॉइंट, इंद्रा कॉल सबसे उत्री पॉइंट है, आपका जम्मू कस्मीर में इस्तेत है, और तमिलाडू कराजधानी चेन नहीं है, मालूम होगा, सात्मा प्रिषन आपके सामने है, भारती समिधान में नागृता किस भाग में उल्लिखे थे तो दोस्तों समझ गए होंगे भारती सम्मिधान में जो citizens है वो किस से भाग में उल्लिखे थे A option भाग 2, B option भाग 1, C option भाग 3, D option भाग 4 अपना अंसर टिक कीजिए जल्दी से साथ में परिशन का अंसर है जो भारत में एकल नागरिकता का प्राओधान है वो भाग 2 सम्मिधान में उल्लिखे थे सम्मिधान में भाग कितने हैं 22, टोटल भाग हैं 22 हैं ओके दोस्तों अगला आठवा प्रिशन है विस्व में सरवाधिक अमलिये वर्षा ऐसे ड्रेंड किस देश में होती है नेमलिके चार देश दिये गए उसमें से चुनना है सबसे अधेक अमलिये वर्षा किस देश में A. उप्सन अर्जेंटीना, B. उप्सन चीन, C. उप्सन फ्रांस, D. उप्सन नार्वे सरवाधिक ऐसे ड्रेंड दोस्तो D. उप्सन सही है नार्वे नार्वे की राजधानी ओसलो तो नार्वे में होती यह सरवाधिक अमलिये वर्षा विच्टू में ओके दोस्तो फ्रांस की राजधानी पेरेस है चेन की राजधानी बीजेंग आपको बताई चुके हैं अर्जेंटिना की राजधानी 27 Arab से अर्जेंटिना दच्छन अमेरिका का एक देश है जिसमें पंपास घास पाई जाती है दोस्तों याद रखना ओके दोस्तों नौमा प्रेशन आपके सामने यूरोप की सबसे उची चोटी माउंट एलवरोस किस परवत स्रेणी मिशते थे यूरोप है जो उस महादीप की सबसे उची चोटी माउंट एलवरोस है जो किस परवत मिशते थे अ आलफस बी प्रेनीज परवत सी काकेसस परवत डी ब्लेक फॉरेस्ट दोस्तों अपना अंसर टिक कीजिए नौमे प्रेशन का अंसर है काकेसस जो काकेसस परवत है यूरोप औरेसिया के बॉर्डर पर इस्ते थे काकेसस राजियों में देश है जोर्जिया, आर्मेनिया, अजर्बेजान ये तीन देश काकेसस इस्टेट कहलाते हैं काकेसस परवत में इस्ते थे आलफस परवत इटली के उत्तर में सुटिजर लेंड जैसे देशों में विस्तर थे सुटिजर लेंड में सरवाधिक विस्तार है प्रेज़ परवत फ्रांस और स्पेन के मद्ध है ब्लेक फॉरेस्ट जर्मनी का है तो इसका अंसर समझ गए होंगे अलबरोस चोटी काकेसस में दस्वापरिसन बैंगुला की जल्धारा की प्रकरती है जो बैंगुला की जल्धारा है उसकी प्रकरती बताना है ठंडी है, गर्म है, C उप्सन गर्म और ठंडी है, D उप्सन कोई नहीं तो बैंगुला की जल्दारा कहां पर रवायत होती ही पहले तो ये दिमाग में लगाईए अफ्रीका के दच्छन पस्चिम समझ गे दोस्तो अफ्रीका महादीब के दच्छन पस्चिम बैती है गिनी की खाड़ी के पास तो ये बैंगुला की जल्दारा ठंडी है कैसी है ठंडी है क्योंकि ये धुरूओं से भूमत रिखा की ओड़ जा रही है ओके दोस्तो समझ गयोंगे बैंगुला की जल्दारा ठंडी है दोस्तो थोड़ा सा और याद रखें गल्फ इस्ट्रीम गरम जल्दारा है फॉकलेंड जल्दारा ठंडी है कनारी की जल्दारा ठंडी है ओके दोस्तो नोट कर लिया होगा अपना रजल्ड बताईएगा जल्दी से क्या हुआ है दसमें से कितने सही है दोस्तो अगर वीडियो पसंद आए तो करना सेयर करना और सब्सक्राइब करना चैनल को मत भूलिएगा अगर चैनल पर आप नए है तो ओके दोस्तो बेल आइकन को भी दबा लेना जिससे आपको नोटिफिकर्सन जल्दी मिलें 11 प्रेसन कमेंट बॉक्स में अंसर देना है दोस्तो इसका अमर कंटक देंगे दोस्तो मुझे आसा है अपना रेजल्ट भी बताएंगे मित्रो जल्दी से कमेंट बॉक्स में अंसर दीजिएगा और मैं इसका अंसर कल बताऊंगा वेडियो अगर पसंद आया हो दोस्तो तो लाइक कीजिएगा जादा से जादा सेयर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा थैंक्स फोर वाचिंग वीडियो